पार्ट नाइन की शुरुआत वहीं से होती है जहां पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। हमें पता चला था कि शिंजे की असली मॉम किंगडम ऑफ कोरिया में है और वो खुद भी किंगडम ऑफ कोरिया का है। तो शिंजे की असली मॉम उसकी फोटोज देखकर काफी इमोशनल होती है। इधर रिपब्लिक ऑफ कोरिया में उस मरे हुए लड़की के बॉयफ्रेंड से पूछताछ की जाती है। इससे तो कुछ खास पता नहीं चलता, लेकिन थोड़ी ही देर में उस लड़की की रूममेट खुद ही सरेंडर कर देती है और मान लेती कि उसी ने अपने रूममेट को मारा है, क्योंकि ये उस लड़की से काफी जलती थी, तो इसीलिए उसे जेल हो जाती है। इधर लीगोन जोयंग को खाना खिलाने ले आता है, जहाँ जिस रेस्टोरेंट पे ये लोग गए थे वहाँ का ओनर लीगोन को देखकर काफी घबराने लगता है और घबराहट में उसके मुंह से महाराज निकल जाता है, पर फिर वो जल्दी से दूसरा काम करने लग जाता है। लीगोन और जोयंग समझ गए थे कि उस आदमी ने उन्हें पहचान लिया, यानी वो भी किंगडम ऑफ कोरिया का है। पर अभी ये दोनों नॉर्मली खाना खाते हैं ताकि उसे शक ना हो। पर बाहर आकर लीगोन जोयंग से उस आदमी को फॉलो करके उसे पकड़ के लाने के लिए कहता है। इससे पहले वो लिरिम के पास जाकर हमारे बारे में बता दे। पर जोयंग को लीगोन की फिक्र थी, पर लीगोन उसे कहता है कि मेरी चिंता मत करो, मेरी हेल्प करने के लिए यहाँ कई लोग हैं। इसके बाद हम किंगडम ऑफ कोरिया में प्रिंस बोयोंग को देखते हैं जो अपनी फैमिली फोटो को देख रहे थे, जिससे हमें पता चलता है कि उनका एक बेटा और एक बेटी है। पर इनका बेटा और मिस्टर के मॉम को याद आ जाता है उसने उस छाता वाले आदमी को कहाँ पे देखा था। वो अपने घर पे रॉयल फैमिली की बुक ढूंढती है, जहाँ रॉयल फैमिली फोटो में उसे लिरिम दिख जाता है। वो उसे पहचान लेती है कि वो छाता वाला ही गद्दार लिरिम था और वो अभी तक जिंदा है, जिससे प्राइम मिनिस्टर की मॉम काफी शॉक्ड होती है। पर वो इस बात से भी हैरान थी कि लिरिम पच्चीस साल बाद भी वैसा का वैसा ही कैसे दिख सकता है। अब लिरिम की उम्र तो सिक्सटी नाइन थी, लेकिन उसके बॉडी में कोई चेंजेस नहीं आए थे, जैसा वो पच्चीस साल पहले था वैसा ही है, क्योंकि लिरिम ने इन चौबीस सालों में काफी टाइम तक दूसरी दुनिया के पोर्टल के अंदर वाली जगह में बिताया है, इसीलिए फिजिकली उसकी बॉडी में कोई चेंजेस नहीं होते। इधर रिपब्लिक ऑफ कोरिया में जब तेउल उस मरे हुए लड़की के बॉयफ्रेंड को छोड़ने जाता है, तब वो तेउल को बताता है कि उसकी गर्लफ्रेंड के रूममेट के पास दो मोबाइल फोन्स थे, जिसमें से एक बहुत पुराना टू जी फोन था, जिससे तेउल को इसका पिछला केस याद आता है। जो आदमी मरा था उसके पास भी एक टू जी फोन था और उसी फोन से किंगडम ऑफ कोरिया वाली वो रिकॉर्डिंग मिली थी। तो तेउल फोन ढूंढने के लिए उस लड़की के रूम में चली जाती है, लेकिन उसे वो टू जी फोन नहीं मिलता। इधर तेउल ने एक ऑफिसर को लिगॉन के हमशक्ल यानी जीहुन के बारे में पता करने के लिए कहा था, तो वो ऑफिसर शिंजे को जीहुन की फाइल दे देती है और तेउल को पहुंचाने के लिए कहती है। शिंजे को उस बच्चे की फोटो जानी पहचाने लगती है, पर उसे याद नहीं आता कि इसने कब और कहां पे इस बच्चे को देखा था, इसीलिए वो अभी अपने काम पे चला जाता है। इधर जोयंग उस रेस्टोरेंट के ओनर को पकड़ लेता है और उसे लिगॉन के पास ले जाता है, जहाँ इस बंदे के पास से लिगॉन को एक पुराना टू जी फोन मिलता है। लिगॉन उसे कहता है कि तुम किंगडम ऑफ कोरिया से हो, फिर तुम यहाँ कैसे आए? ये बंदा कुछ भी नहीं कहता। लिगॉन समझ जाता है कि इसे लिरिम नहीं लाया है और ये एक ट्रेंड पर्सन है। तो लिगॉन उससे पूछता है कि लिरिम अभी कहाँ है और वो क्या प्लान कर रहा है, पर ये कहता है कि आप अपने पिताजी की तरह ही हो, उनकी मौत जिस तरह से हुई थी लगता है आपकी भी उसी तरह से मौत होगी। तो जोयंग उसे खींचकर एक पंच मारता है। लिगॉन कहता है कि तो तुम भी उन्हीं गद्दारों में से एक हो जिन्होंने लिरिम के साथ मिलकर मेरे पिताजी को मारा था। पच्चीस साल पहले उस रात के फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि लिरिम जब लिगॉन के पिताजी को मारने आया था तो ये बंदा लिरिम का साथी था। तो लिगॉन जोयोंग से इस बंदे को किंगडम ऑफ कोरिया ले जाने के लिए कहता है, वहीं पर इसकी सजा सुनाई जाएगी। लिगॉन उसका फोन चेक करता है, पर उसमें कोई भी नंबर सेव नहीं था, क्योंकि ये एक बर्नर फोन था जिसे कोई ट्रैक नहीं कर सकता।
और सिर्फ़ इनकमिंग कॉल ही रिसीव कर सकता है। इधर जेल में अपनी रूममेट को मारने वाली लड़की से कोई मिलने आता है, पर उसके आने से पहले ही जेल में पावर शॉर्टेज हो जाती है। तभी अंधेरे में से लिरिम का ड्राइवर आता है और इस लड़की से इसके बर्नर फ़ोन के बारे में पूछता है। इससे हमें पता चलता है कि ये लड़की भी किंगडम ऑफ़ कोरिया से है, पर ये लड़की नहीं बता रही होती है। सामने से शर्त रखती है कि मुझे यहाँ से जल्दी से निकालो और मुझे किंगडम ऑफ़ कोरिया में भेजो, वरना मैं तुम सबके बारे में पुलिस को बता दूँगी। ड्राइवर पूछता है कि तुमने उस लड़की को क्यों मारा? इस पर ये लड़की बताती है कि उसने मेरी फ़ोन पर बात सुन ली थी, इसीलिए मुझे उसे मारना ही पड़ा, इसीलिए मुझे यहाँ से जल्दी से निकालो, क्योंकि मुझे मेरी दुनिया में वापस जाना है। ड्राइवर उसे उसके फ़ोन के बारे में पूछता है तो ये बताती है कि फ़ोन को मैंने काफ़ी सेफ़ जगह पे छुपा दिया है, इसीलिए मुझे यहाँ से निकाल कर मेरी दुनिया में भेजो, वरना मैं पुलिस को उस फ़ोन के बारे में बता दूँगी। तो ड्राइवर कहता है कि क्या तुमने कभी जेल में पावर शॉर्टेज के बारे में सुना है? नहीं ना। तो उसे धमकाते हुए कहता है कि आखिरी मौका है, समझ जाओ, इसीलिए फ़ोन कहाँ है बताने का मन करे तो मुझे याद करना, क्योंकि इस जेल में भी हमारे काफ़ी आदमी है। कहकर चला जाता है, जिससे ये लड़की काफ़ी डर जाती है। इधर लिगोन नारी को एक टोटोइज शेप का गोल्ड बार गिफ्ट करता है, क्योंकि नारी ने ही उसे अपनी एक बिल्डिंग रेंट पे दिया था। तभी यहाँ तेउल आ जाती है तो दोनों बैठकर बातें करने लगते हैं। तेउल उसे अपने रिसेंट केस के बारे में बता रही होती है। इतने में नारी उन दोनों के लिए कॉफ़ी लेकर आती है और उन्हें भी साथ में केक ले जाने के लिए कहती है और वो कहते हुए जाती कि ये यूनसब कहाँ रह गया, इसे मैंने बुलाया था केक ले जाने के लिए। जो सुन लिगोन तेउल से कहता है कि मुझे लगता है कि नारी यूनसब को पसंद करती है। तेउल बताते हैं कि इसका बिल्कुल उल्टा है, यूनसब नारी को काफ़ी सालों से पसंद करता है, पर बेचारा कुछ ज़्यादा ही शर्माता है और डरता भी है, इसीलिए नारी को अपनी फीलिंग्स नहीं बता पाता। तो तेउल उसे लिरिम का ऑटोप्सी रिपोर्ट देते हुए कहती है कि मुझे लिरिम के हमशक्ल के बारे में पता चल गया, उसका नाम था ली सांगजे और उसकी मौत 25 साल पहले ही हो चुकी है। लिगोन पूछता है कि क्या उसे पोलियोमाइटिस नाम की बीमारी थी जिस वजह से वो बचपन से ही अपाहिज था। तेउल हाँ कहती है तो वो समझ जाता है कि 25 साल पहले कि लिरिम ने अपने हमशक्ल ली सांगजे को मार के किंगडम ऑफ़ कोरिया में फेंक दिया था। तो लिगोन उसे पूछता है कि क्या इसकी कोई फैमिली है और क्या मैं इस दुनिया में उसकी फैमिली का मेंबर था। तेउल बताती है कि तुम्हारा हमशक्ल था इस दुनिया में, पर उसकी भी मौत पच्चीस साल पहले ही हुई थी जब वो आठ साल का था। ली सांगजे का एक छोटा भाई था और तुम्हारा हमशक्ल उसी का बेटा था, पर वो भी पच्चीस साल पहले 1994 में ही मरा था और तीनों की मौत यानसुंग केयर सेंटर में ही हुई थी। उस फैमिली से बस अब जीहोन की मॉम ज़िंदा है, उनका नाम जोंगहाई है। लिगोन कहता है कि तो उस लिरिम ने पहले अपने हमशक्ल को मारा, फिर मेरे और मेरे डैड के हमशक्ल को मारा, पर मेरी मॉम की हमशक्ल ज़िंदा है, जिससे लिगोन को इस फैमिली के लिए काफ़ी बुरा लगता है। इधर शिंजे एक ग्रेवयार्ड पर आया हुआ था जहाँ पे उसे जीहोन की फ़ोटो दिखाई देती है, क्योंकि यहीं पर उसे भी दफनाया गया था। तो अब जाके शिंजे को अपने कुछ पुराने फ्लैशबैक याद आते हैं। उसे अपने बचपन की बस थोड़ी सी झलकियाँ आती है, जहाँ उसने टीवी पर आठ साल के राजा लिगोन को उसके पिताजी के मरने के बाद उनके फ्यूनरल के फॉर्मेलिटीज को करते हुए देखा था और उस टीवी पे ही उसने पहली बार किंग लिगोन का नाम सुना था। ये याद आते ही वो तो काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड होता है। तभी वहाँ पर जीहोन की मॉम आ जाती है। क्या ही शिंजे यहाँ से चला जाता है। इधर तेउल लिगोन के साथ घूमने जाती है, जहाँ वो उसे अपनी मॉम की हमशक्ल से मिलने जाने की बात करती है, क्योंकि उसे लगा कि शायद लिगोन अपनी मॉम को देखना चाह रहा होगा। पर लिगोन कहता है कि सिर्फ़ जीहोन की मॉम ज़िंदा है तो हो सकता है कि लिरिम ने उसे जानबूझकर ज़िंदा रखा हो, या ये भी हो सकता है कि वो भी लिरिम के साथ मिली हुई है, इसीलिए हमें सोच समझ कर आगे बढ़ना होगा। और तुम मेरी चिंता मत करो, मुझे पता है कि वो मेरी मॉम नहीं है, बस मेरी मॉम का चेहरा उनके जैसा होगा। तो यहाँ से लिगोन योनसब से मिलने जाता है, जहाँ उसे कहता है कि आज से तुम मेरे अटूट तलवार हो। योनसब पीछे मुड़कर देखता है कि कहीं जोयोंग तो नहीं आया। लिगोन कहता है कि वैसे तुम जोयोंग के कोट में उसके जैसे ही दिख रहे हो। लिगोन कहता है कि तुम्हें मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट काम करना होगा। योनसब तो बड़ा ही एक्साइटेड होकर कहता है कि बताइए राजा साहब मुझे क्या करना होगा। सीन शिफ्ट होता है इधर किंगडम ऑफ़ कोरिया में, जहाँ प्राइम मिनिस्टर अपनी मॉम से मिलने आती है, जहाँ उनसे पूछती है कि आपने मुझे वो न्यूज़ पेपर्स क्यों भेजे। मॉम कहती है, मैंने तो तुम्हें कोई न्यूज़ पेपर नहीं भेजा। ये सब छोड़ो, मुझे एक बात बताओ, क्या उस गद्दार लिरिम का कोई बेटा था? प्राइम मिनिस्टर कहती है, नहीं तो जितना मैंने सुना था उसकी शादी नहीं हुई थी। उसकी मॉम बताती है कि मैंने कुछ ही दिन पहले एकदम लिरिम की तरह दिखने वाले एक आदमी को देखा था, जो मेरी शॉप पे अपना छाता भूल कर गया था। प्राइम मिनिस्टर कहती कि ऐसा नहीं हो सकता, आपको कोई गलतफहमी हुई होगी और उस गद्दार लिरिम के बारे में कभी बात मत करना। आपको पता है ना कि उसके बारे में बात करना अलाउड नहीं है। ये बोलकर वो अपने ऑफ़िस चली जाती है, जहाँ वो उस न्यूज़पेपर के पन्ने पलटा कर देखती है। तो उसमें बीटीएस बॉय बैंड के कॉन्सर्ट के बारे में लिखा हुआ था और फिर अगले ही पेज में एक बेसबॉल मैच की फ़ोटो थी, जहाँ ऑडियंस के बीच उसे अपनी हमशक्ल की फ़ोटो दिखती है, जिसे देख वो तो हैरान होती है। पर हमें तो पता ही है कि ये न्यूज़पेपर रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया का है, जो लिरिम पढ़ रहा था। इधर रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया के पुलिस स्टेशन में सब जोयोंग की कोट पहनकर ही आ जाता है तो उसके कोट में उसे जोयोंग का फ़ोन मिल जाता है, जिसके वॉलपेपर में ही जोयोंग के साथ लिगोन की फ़ोटो होती है। जिस फ़ोटो को देखकर वो कहने लगता है कि मैं कितना हैंडसम दिखता हूँ। तभी उसे ये फ़ोटो देखते हुए शिंजे देख लेता है तो उसका फ़ोन लेकर वो फ़ोटो देख लेता है। तो उस फ़ोटो में लिगोन की यूनिफॉर्म पे शिंजे एक लोगो नोटिस करता है, जो बार बार उसके सपने में आता है। और कुछ ही देर पहले जब उसे अपने पास्ट की कुछ मेमोरीज आई थी, जब उसने छोटे राजा लिगोन को टीवी पे देखा था, तब उसमें भी यही सिंबल था। और उसे याद आता है कि लिगोन के घोड़े पर भी शिंजे ने यही लोगो देखा था, जिससे वो युनसुप से पूछता है कि अभी ये कहाँ होगा। युनसुप तो डर के मारे उसके होटल का एड्रेस बता देता है और होटल रूम युनसुप के आईडी से ही बुक था और उसके पास ही रूम का एक एक्सेस कार्ड था। तो शिंजे वो एक्सेस कार्ड लेकर होटल रूम में पहुँच जाता है, जहाँ बेड के ऊपर उसे लिगोन का वो कोट मिलता है। इसे चेक करने पर उसे लिगोन का फ़ोन और लिरिम का वो ऑटोप्सी रिपोर्ट मिलता है, जिसके कवर पे भी वही लोगो था और उस पर लिखा हुआ था royal court of kingdom of Korea, जिसे देखकर शिंजे को समझ आने लगता है कि शायद वो रोता हुआ बच्चा लिगोन यही है। इतने में यहाँ पे जोयोंग आ जाता है तो अंधेरे में दोनों की फाइट शुरू हो जाती है। फाइट करते हुए पर्दे खुल जाते हैं, जिससे लाइट अंदर आती है। इससे शिंजे तो जोयोंग को देखकर हैरान होता है तो उससे पूछता है कि तुम योनसुप नहीं हो सकते, फिर तुम हो कौन? तभी लिगोन आ जाता है, लाइट्स ऑन करता है। जोयोंग शिंजे की ओर गन पॉइंट कर देता है एंड लिगोन को बताता है कि ये छुपकर आपके रूम में आकर आपका सामान चेक कर रहा था। लिगोन वो लिफाफा उठाता है तो शिंजे पूछता है कि ये लोगो तुमसे कैसे रिलेटेड है। लिगोन कहता है कि ये हमारा रॉयल एम्बलम है। शिंजे कहता है बकवास बंद करो और मुझे सच बताओ कि आखिर तुम हो कौन और ये सिंबल क्या है। लिगोन कहता है बताया तो क्या तुम्हें बिलीव होगा, ये सिंबल दूसरी दुनिया का है जहाँ का मैं राजा हूँ। लिगोन कहता है कि अब तुम अपने बारे में बताओ कि तुम हो कौन और तुम्हें इस सिंबल के बारे में कैसे पता। शिंजे काफी नर्वसली कहता है कि क्या वो रोता हुआ छोटा बच्चा तुम हो, राजा लिगोन। जोयोंग उस पर गन तान कर कहता है कि तुमने नाम कैसे लिया। पर लिगोन शॉकिंगली पूछता है कि क्या तेउल ने तुम्हें मेरे बारे में सब बता दिया। शिंजे शॉकिंगली पूछता है कि क्या तेउल को इन सब के बारे में पता है। लिगोन पूछता है कि तो क्या तुम्हें तेउल ने नहीं बताया। शिंजे पूछता है कि क्या तुम सच में वो राजा लिगोन हो। लिगोन अपने मन में कहता है कि इसने मुझे रोते हुए सुना है, यानी ये भी मेरी दुनिया का है, ना जाने और कितने लोग होंगे जिनको लिरिम ने इस दुनिया में लाया है। तो शिंजे उसका कॉलर पकड़ लेता है, उससे पूछने लगता है। तो लिगोन उसे कहता है कि लगता है मैं तुम्हारा भी राजा हूँ। जो सुन शिंजे शॉक्ड होता है और इसी के साथ एपिसोड का एंड यहीं पर होता है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो do subscribe and hit the bell icon. मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए take care and bye bye.